नमस्कार, हम आप पोचे हैं बजाड गाउं में, जो अटेली विधान सभा में बढ़ता है और मेरे पीछे ये घर देख सकते हैं, ये नो तारिक को यहाँ पर एक बच्ची की साधी हुई थी, बगर दहेज के, तो हम जैसे आपको स्टार्टिंग से दहेज के लोबियों की भ और अब जो है दहेज रहित जो साधिया हो रही हैं, उनकी भी आपको हम न्यूज दिखा रहे हैं, खबरे दिखा रहे हैं, तो उनके परिवार वाले अंदर यहां मौजूद हैं, उनसे हम सारी जो चर्चा करेंगे, इन्होंने कैसे सोचा, दहेज रहित साधी करने का कैसे बनाया कैसे इनकी आपसी बाते हुई यह देख सकते हैं काफी अच्छा मकान है और काफी गैदरिंग है और इनके भी यहां पर पसू आपको दिखाई देंगे सारा परिवार जो है भरापुरा परिवार है और वेल एजुकेटेड फैमली है दोनों साइट से हम कहेंगे उनका जो बाई है लडगी का वो भी हमारे साथ मुझूद है उनकी माता जी भी वहां पर दिखाई दे रही है और उनकी मम्मी है अंदर अभी अंदर बिजी है तो यह उनके बाई है यह उनके लड़की के पापा है कर दो, बुटाओ कर दो. सबसे पहले हमारे चैनल में आपका सुआगत करते हैं सर मैं आपका बहुत सुक्र गुजार हूँ आपने इतनी अच्छी चला रखी है और इसे ज्यादा मुझे खुशी की बात और कुछ हो नहीं सकती अगि मुझे ऐसे अच्छे रिस्तदार मिले और इतनी बड़िया मुझे उन्होंने मोटिवेट किया उन्होंने मुझे पर एक बेटी थी क्योंकि मेरे पास खुद के पास एक बेटी नहीं है और मैं आपने अप से हमकुचित पैसे करता हूँ अंकरान करता यह देख सकते हैं बहुत बड़ी बात हैं उन्होंने कलते को नें क्वा इंटरू किया था तो वो जो परिवार है फले फूलेगा तो हमारे साथ देख सकते हैं उनकी माता जी भी दिखाईए वो भी आचुकी है और उनसे भी हम आपको रूबूर करवाएंगे सर ये बताए जैसे शादी में जिस तरह से आवाजे उठती हैं दहेज को लेकर के तो सर वो क्या सोचते है आप की तरह आपकी तरह जैसे जैसे दहिज ना ले करके ना दे करके उन्होंने दहिज ना लिया तो समाद में आपके गाउं में भी जैसे बजाड गाउं में आप रहते तो काफी बड़़ा मैसिस गया होगा क्यूंकि paper के माद्यम से भी और all over ris s посolid February मेimento says central मीडिया के माद्यम से before such a जाते हैं तो सर क्या कहेंगे जैसे इंथे पक्यावन पोदे और इक्वान की पगडी जो समान की प्गडिया होती है वे उन्हों जदा चल रही है सभी को लड़का चीए और बन्होंकरे वाला कर मिल जाए तो हम पताने क्या लगा देंगे मेरे ऐसी सोच नहींति है मुझे इस में कौने है यह रहे लड़का की यह चीएंगे अगरम हम देज में देने फक्नि की की बहुत अच्छा रहेगा कि हम दहेज रहीज साधी करेंगे दहेज अगर देना है तो लड़की आप कहीं और दे सकते हैं तो इनके विचार रहे हैं उनके बारे में कहँगा मैं नहीं आप बताओं मैं किस परकार कैसे क्या करूं मुझे तो यह ऐसा कुछ आजीव सा लग रहा है कि आज समाज में जितन समानों तो इससे ज़्याद मुझे कुछ नहीं बोल अगर आपको ऐसा है तो आप ऐसा कुछ करो कुछ अठके तो हम मैंने उसमें यही प्लान किया कि वही हमें यह पोद्दे उन्होंने समसे बैट सब्सक्राइब करना है और उस परकार से और मैं कुछ पोद्दे बैट करूंगा आपको तो इससे अची बात कुछ होई नहीं सकती है तो इसमें देशे दो बात हैं क्योंकि एक तो परियावरन संग्रिक्षन क्योंकि परियावरन को ले करके काफी बड़ा मैसिज गया है और दूसरा दहेज को रोक थाम के लिए भी काफी बड़ा इन्होंने कदम उठाया और बुजर्गों का सम्मान सबसे बड़ी बात है ब काफी बड़ी बात है इन्होंने काफी बड़ा समाज को मैसी दिया है तो हमारे साथ लड़की के भाई हैं सर क्या नाम आपका रही नहीं है और तयारी कर रहा हूं तो अभी जिस तरह से आपकी सिस्टर वहाँ पर गई है मोहनपूर में तो क्या लग रहा है कि किस तरह का आप मैसूस कर रहे हैं कि बगर दहिज के साधी करना एक बहुत बड़ी बात है समाज में पोजिटिव मैसीज इसका गया है बहुत खुशाल मैसूस कर रहे हैं सारा परिवार और समाज की तरफ से मैं यही कहना चाहूंगा कि यह समाज के लिए एक बहुत अच्छा मैसीज है जिस परकार से अब समाज में एक तरीके से लालच का दोर चल रहा है उसमें उसके अंदर हम यह देखते हैं कि ऐसी एक साधी के तैय हुई जिसमें देज का बिल्कुल कोई लेना देना कोई बात चीत ही नहीं थी तो यह समाज के लिए एक अच्छा मैसीज है जिस टार्टिंग में जैसे आपका रिस्ता उनके साथ वा लड़की का आपकी लड़की का बेहन का हुआ तो जैसे वहां पर कोई बात होई कि इस टार्टिंग में जब हमारी उनसे बात चीत हुई थी जब मोशा जी यहां देखने आये थे बैन को तो यहां आते ही उन्होंने सरवपर्थ हमें एक ही बात कही थी कि भाई मैं इन्हें अपनी बच्ची मानकर श्विकार करता हूं और अपनी बच्ची मानकर आप मेरी जोली में डाल दीजिए मुझे आप से और कुछ नहीं चाहिए अगर आप इजाज़ दे तो मैं जैसे एक छोटा से विवा होता है चुन्नी उडाकर ले जाने के लिए अभी तयार हूं यदि आप इजाज़ दे तो मैं आज ही विवा करने को तयार हूं उनका दैज के परत कि दे सुटाई थे हमें और साधी के समय भी बिल्कुल एक दम सक्त तरीके से उन्हों ने मना किया था कि भई दायज जो होता है वो समाज और मनवता और परिवार के इनके खिलाफ होता है तो दायज एक बुरी चीज़ है ये ना लेना चाहिए ना देना चाहिए उनहोंने बिल्कुल इसके लिए मना कर दिया था हमने अपनी बेन के लिए परिवार देखे हैं जैसे तो हमारा हमारा मन में ये थी कि हमें कोई शिक्सित परिवार मिले शिक्सा का क्योंकि मुलूद्दे से होता है विचारों की सुधता जब आदमे कोई शिक्सित होकर उसके विचार सुध हो जाते हैं तो ये बहुत अच्छी बात होती है लेकिन समाज में आप कई जगे ये भी देखते हैं कि भाई शिक्सित होते हैं लेकिन विचार उनके तब भी रुडिवादीता में वो विश्वास रखते हैं, वो पुराने खायलात के होते हैं, लेकिन हमें ऐसा परिवार मिला, हम बिलकुल खुछ नसीब हैं, और हम अपने आपको खुछ नसीब मानते हैं, हमारी बेहन इतने अच्छे घर में गई है, त लड़की की मम्मी भी हमारे साथ बनी हैं, उनसे भी कुछ जानकारी लेते हैं, आप इधर कर लीजेगा एकबर, आप इधर आजाएकबर, बताइए क्या नाम है अपका, सनेलेता नाम है, सनेलेता जी, तो अभी आपकी लड़की उस घर में गई है, तो सबसे पहले आपकी बेटी से साधी करके लेके गई है, तो समाज में महिलाओं में एक मैसिज आता है, कि ये नहीं आया, वो नहीं आया, काफी मानते हैं उस चीज़ को, तो आप कैसा मानते हैं, कैसा क्या सब्सक्राइब? रंग चाव तो करके जब खंदा आगा, चलो ठीक है, बरात वगएरा तो आई होगी यहां पर, क्योंकि ये तो सम्मान सम्मान गैस्ट वगएरा जो भी होते हैं, बाकी दहेज का कोई भी एक एक रुपए के अलावा कुछ नहीं लिया, उन्होंने बाकी 51 पोदे या 21 रिटीव मेसिज आता है उस चीज़ का, तो आप समाज को क्या मेसिज देना चाहेंगे, किस तरह की साधिया होनी चाहिए? तो कहीं ने कहीं मैं देखता हूं कि लड़की की जो परवरिस है उसमें माता का काफी बड़ा एहम रोल होता है तो उनकी परवरिस में कैसे क्या आपने कहां से सुरुआत की परवरिस कैसे की उनकी परवरिस मागर में तो जमीदारा को काम थे अपने गर मेरे साथ और खेट को भी कर्या करती और अपना उन पड़ाई खातर बार वह चांदा है दो साल में आगा कि पड़ाय करका आइ यह उनकी साथ दी कर दी और मेरे तो मन भी नालाग रोगर में वाचली गई जब यह तो होता है क्योंकि अगर एहम सदश्य हो कहते हैं कि बच्ची अपने बेटे से भी बढ़के प्यार होता है पीता हो ची माता हो तो उन्होंने तीन साल जाट पाली यूश्टी से ग्रेजुएशन करके और उन मनफूल मनफूल तो आपकी पोती बगर दहिज के साधी करके गई तो क्या कहेंगे इसके बारे में बहुत खुश है और बहुत बढ़िया परिवार मिला बहुत बढ़िया काम है और बहुत हम खुशी तो आपके टाइम में भी ऐसा होता था कभी ना हमारा टेमत इसा आपके टाइम में ऊछा नहीं होता था कि हुश दैज दिया जाता था तो अब मान रहेंगी समाज में कुछ बढ़ाव आ रहा हैं नहीं कोई बढ़िया परिवार मिलों बहुत बढ़िया बढ़िया काम होया है ठीक है ठीक है तो लड़की की जो भुआजी हैं उनसे भी हम तो आप भी बताईए क्योंकि बच्पन कहीं ने कहीं आपकी गोद में उन्होंने बिताया होगा तो किस तरह का उनका नेचर रहा होगा जिस टाइम बढ़िया नेचर खूब बड़िया परिवारम गई सपड़िया लिख्या मैं उनको सजूर इतनों अच्छों मने बिल्कुल देज नीची मैं अपनी बेटी की तरियां रखू गया तो यह देखिए समाज में के पोजिटिव मैसिज है कि दहिज ना तो लेना चाहिए ना दहिज देना चाहिए तो इन् रतनलाल जी तो सर बताई जिसे आपकी पॉती जो है बगर दहेज के शाधी करके वहां गई है तो अब कैसा मैसूस करें मॉर्ण तो क्या कहिंगे उनके बारे में जो सर है वहां टीचर है उनके बारे में क्या कहिए जो नवल किसोर जी है इनमवर याओ बोटाचार प्रजम तो यह देख सकते हैं काफी बड़ा जो है मैसीज एक समाज में गया है क्योंकि यह गाओं काफी चर्चित गाओं रहा है अटेली विदान सबा का और यहां पर इन्होंने पहल की तो मैं कहूंगा कि सभी लोग इसमें आगे बढ़के राएं और पहल करें जिससे की समाज में पॉजिटिव मैसीज जा सके मैं जितने भी दरसक इसे खबर को देख रहें उनसे आगरे करूंगा कि इस खबर को जदे जदा सेर करें और चाहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें लेकिन यह मैसीज हर एक उस घर तक जरूर पहुचाए जिसके घर में बेटिया है और जिससे की दहेज प्रता पर रोक लगाए जा सके तो हम कही न कहीं मोड पर फिर दुबारा से हाजिर होते हैं अब बने रहे हैं एमजन हर्याणा लाइनूस के साथ नमस्कार